हेलो स्टूडेंट्स, आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे और अच्छे से पढ़ रहे होंगे। पिछली क्लास में हमने न्यूटन्स लॉ के इक्विलिब्रियम के बारे में बातें की थी और फिर हम इक्विलिब्रियम को छोड़ के आगे बढ़े थे और F net equal to M A की भी हमने बातें की थी। मैं कुछ क्वेश्चन आपसे इक्विलिब्रियम के एक दो और डिस्कस करता हूँ, फिर मैं आपको F net equal to M A की तरफ लेके चलूँगा। ठीक, तो कुछ क्वेश्चन हम लोग और देखते हैं इक्विलिब्रियम के। तो देखिएगा बच्चों, तो कहानी ऐसे है, देखिए सबसे एक स्टैंडर्ड सवाल है और ये क्वेश्चन एचसीबी में भी है। तो स्टैंडर्ड सवाल ऐसे है बेटा कि मान लीजिए ये एक आपका लिफ्ट, आप ऐसे समझ लीजिए, दिस इज ए लिफ्ट, और ये केबिन है, लिफ्ट का केबिन या जो भी आप केबिन इसको समझना चाहें, और इसके अंदर एक आदमी है और ये जो आदमी है ये आदमी के इस तरह से हाथ हैं और ये आदमी के पैर हैं और आदमी के पैर इस धरती पर हैं और यहाँ ऐसे रस्सी है और एक रस्सी इस आदमी के हाथों में होके भी जाती है और ये पुली है और इस तरह से ये पुली और ये आदमी, और आदमी का जो मास है वो है कैपिटल एम और केबिन का मास है वो है स्मॉल एम, और ये सिस्टम इक्विलिब्रियम में है। ये सिस्टम किसमें है बेटा? इक्विलिब्रियम में है। और हमसे ये पूछा गया है कि बताइए इस आदमी को कितना फोर्स लगाना पड़ेगा इस सिस्टम को इक्विलिब्रियम में रखने के लिए। फिर से मैं बोलता हूँ, क्या बोला है कि आदमी को कितना फोर्स लगाना पड़ेगा कि ये सिस्टम इक्विलिब्रियम में रहे। तो देखो कैसे सॉल्व करेंगे। आप ऐसा करिए, आप इसको एक सिस्टम मान लीजिए, इसको एक सिस्टम मान लीजिए। देखो बेटा, फ्री बॉडी डायग्राम एक ऑब्जेक्ट का भी बनाया जाता है, फ्री बॉडी डायग्राम एक सिंगल ऑब्जेक्ट का भी बनाया जाता है और फ्री बॉडी डायग्राम एक सिस्टम का भी बनाया जाता है। तो मैं जो अभी ड्रॉ कर रहा हूं, मैं एक सिस्टम का फ्री बॉडी डायग्राम ड्रॉ कर रहा हूं और इस सिस्टम में कौन-कौन आते हैं, ये केबिन आता है, ये आदमी आता है और ये इतनी रस्सी भी इस सिस्टम के अंदर ही आती है जो इस बाउंड्री के अंदर है। जब भी हम किसी भी चीज़ का फ्री बॉडी डायग्राम बनाते हैं उस पर हम सिर्फ एक्सटर्नल फोर्सेज को ही ड्रॉ करते हैं। जब हम एक ऑब्जेक्ट का डायग्राम बनाते हैं उस पर भी ओनली एक्सटर्नल फोर्सेज को ड्रॉ करते हैं, और जब किसी सिस्टम का फ्री बॉडी डायग्राम बनाते हैं उस पर भी ओनली एक्सटर्नल फोर्सेज को ड्रॉ करते हैं। यहाँ पे आदमी के पैर इसके केबिन के सरफेस पर नॉर्मल रिएक्शन लगा रहे होंगे, लेकिन वो नॉर्मल रिएक्शन इस सिस्टम का इंटरनल फोर्स होगा, क्योंकि आदमी भी सिस्टम का हिस्सा है और केबिन भी सिस्टम का हिस्सा है। तो आदमी जो फोर्स केबिन पे लगाएगा वो इस सिस्टम का इंटरनल फोर्स कहलाएगा और फ्री बॉडी डायग्राम में इंटरनल फोर्स ड्रॉ नहीं किए जाते। क्या ड्रॉ करते हैं? Only external forces.
तो हमें इस सिस्टम पर एक्सटर्नल फोर्स ड्रॉ करने हैं। धरती हमारे सिस्टम का हिस्सा नहीं है, तो धरती जो फोर्स लगाएगी वो इस सिस्टम के लिए एक्सटर्नल फोर्स होगा। तो धरती ने इस कैपिटल एम पर लगाया कैपिटल एम जी, और धरती ने इस केबिन पे लगाया small M G. This is the force applied by the earth on this man and cabin. अब क्या होगा, ध्यान से सुनना। ये वाला जो हमारा रस्सी का मॉलिक्यूल है, इस वाला रस्सी के मॉलिक्यूल को इसके ऊपर वाले जो रस्सी का मॉलिक्यूल है वो पुल करेगा, वो अपनी तरफ पुल करेगा। और मैंने माना रस्सी का टेंशन है टी, और ये मेरा आइडियल रोप है, और जो मेरी आइडियल रोप होती है उसमें हर जगह टेंशन की वैल्यू बराबर होती है। तो मैंने माना वो टेंशन का वैल्यू कितना है बेटा, टी। तो यहाँ से भी एक इस पे ऊपर कितना लग रहा होगा, टी, और यहाँ से भी बेटा एक ऊपर कितना लग रहा होगा, टी। आइडियल रोप, इसलिए हर जगह टेंशन बराबर, छोटा दिख रहा होगा, बड़ा कर देते हैं, ठीक। अब इस केबिन पे, ये केबिन इक्विलिब्रियम में है, ये केबिन किसमें है बेटा, इक्विलिब्रियम में है। तो नेट फोर्सेज क्या होने चाहिए, जीरो होने चाहिए। इसका मतलब जितना फोर्स सिस्टम पे अपवर्ड डायरेक्शन में लग रहा है उतना ही फोर्स सिस्टम के ऊपर डाउनवर्ड डायरेक्शन में भी होना चाहिए, क्योंकि ये सिस्टम इक्विलिब्रियम में है। तो अपवर्ड कितना लग रहा है बेटा, टू टी, और नीचे कौन लग रहा है बेटा, capital M G plus small M G. ठीक, तो यहाँ से टी का जो वैल्यू आया वो आया capital M G plus small M G divided by two. This is the tension in the rope. ये रोप का टेंशन है, हमसे रोप का टेंशन नहीं पूछा था, हमसे ये पूछा था कि आदमी ने कितना फोर्स लगाया। अब इस बात को मैं समझाता हूं, सुनना। मैंने पहले भी ये कई बार बात बोली है, मैं फिर आज बोल रहा हूं और मैं इसको समझाऊंगा फिर से, पहले भी समझाया गया है कि आदमी जितना रस्सी पर फोर्स लगाता है, रस्सी के अंदर उतना ही टेंशन डेवलप होता है। फिर से बोलते हैं, आदमी रस्सी के ऊपर जितना फोर्स लगाता है, रस्सी में उतना ही टेंशन डेवलप होता है। ऐसा क्यों, उतना ही क्यों, उसका मैं एक लॉजिकल आंसर देता हूं। आप क्या करिए, आप इतनी रस्सी का एफपीडी बना के देखो, इतनी रस्सी का, इतनी रस्सी का आप एफपीडी बना के देखो, तो आप क्या पाएंगे कि देखो भाई ये रस्सी है, इस रस्सी को आदमी ने खींचा, बिल्कुल खींचा, कितने फोर्स से मान लेते हैं that F applied by man, और यहां पे लग रहा है टेंशन फोर्स टी, और रोप is massless, और जो मासलेस ऑब्जेक्ट होती हैं उन पर नेट फोर्स जीरो होता है, zero because that is massless, F net is M A, if M is zero F net is zero. और नेट फोर्स जीरो अगर होना है, इसका मतलब जितना टी ऊपर है उतना ही नीचे होना चाहिए, इसका मतलब जितना मैन फोर्स लगाता है उतना ही रस्सी में टेंशन डेवलप हो जाता है। तो हमसे पूछा गया था एफ अप्लाइड बाय मैन, तो बच्चों आंसर क्या आया, capital M plus small M. अच्छा नहीं दिखा गया, वो कोई बात नहीं, फिर से लिखते हैं।
पहला क्वेश्चन। अब ऐसा नहीं है कि इसमें एक पार्ट और पूछा जाता है आगे ही कि एक पार्ट बोल के खत्म करेंगे, नहीं, एक पार्ट और पूछा जाता है, वो भी अच्छा है। दूसरा पार्ट यही है कि आदमी के पैर ने इस केबिन की सरफेस पर जो नॉर्मल रिएक्शन लगाया, what is the normal reaction between the surface of cabin and man, मतलब जो मैन के पैर हैं और जो केबिन का सरफेस है उनके बीच में नॉर्मल रिएक्शन क्या होगा। तो normal between the shoes of the man and surface of the cabin, या फिर normal reaction between man and cabin, इतना बोलेंगे तो भी काम चल जाएगा। तो कैलकुलेट करो सब लोग, normal reaction between man and cabin कैसे करेंगे, करो आप सभी लोग। देखो मैं बताता, अब इसको हटा दीजिए, हमें टी का वैल्यू याद है, एफ मैन का वैल्यू याद है, अब कैसे कैलकुलेट होगा वो मैं आपको बताता हूं, सुनना ध्यान से। कहानी यह है बच्चों, आप या तो केबिन का फ्री बॉडी डायग्राम बना लो और या फिर आदमी का फ्री बॉडी डायग्राम बना लो। अब कुछ लोग क्लास में ऐसे भी होते हैं, वो ये बोलते थे अरे सर दोनों ही बना दो, तो चलो हम दोनों ही बना देते हैं, ठीक है। लेकिन आप दोनों में से कोई एक बना सकते हो, वो आपकी मर्जी है। मैं पहले चलिए केबिन का डायग्राम बना देता हूँ, क्योंकि जब ऑफलाइन चल रहा होता है ना तो बोल देते हैं अरे सर अब इतना हो गया तो दोनों ही बना दो सर, तो लो भाई दोनों देख लो, कोई दिक्कत नहीं। तो इस केबिन की सरफेस पे एक यहाँ से नॉर्मल रिएक्शन लग रहा होगा एन, इस केबिन पे एक मास फोर्स लग रहा होगा स्मॉल एम जी, और एक यहाँ से फोर्स लग रहा होगा टी। और ये केबिन इक्विलिब्रियम में है, केबिन पर नेट फोर्स जीरो होना चाहिए, तो ऊपर वाले और नीचे वाले बराबर होने चाहिए। तो आप इक्वेशन लिख सकते हैं टी बराबर कितना होगा, small M G plus capital N. अगर यहाँ पे टी को पुट करेंगे और स्मॉल एम जी को इधर लेकर आएंगे तो आपको एन मिल जाएगा। तो एन निकालने का एक तरीका तो है कि आप केबिन के ऊपर इक्विलिब्रियम का इक्वेशन लिख लें, दूसरा तरीका है आप आदमी के ऊपर इक्विलिब्रियम का इक्वेशन लिख लें। आदमी का डायग्राम कैसे बनेगा, बना रहा मैं। आदमी पे टी लगेगा ऊपर और आदमी का एम जी तो लगेगा ही लगेगा उस पर, एम जी लगेगा नीचे, कैपिटल एम जी, आदमी का मास कैपिटल एम है, और आदमी के पैरों पे नॉर्मल लगेगा ऊपर। तो हम इक्वेशन लिखेंगे क्या बेटा, ये आएगा टी प्लस कैपिटल एन बराबर है आपका कैपिटल एम जी के। यहाँ पे आप टी को पुट करिए और यहाँ से नॉर्मल निकाल लीजिए। आपके पास दोनों ही तरीके हैं, आप कैसे भी नॉर्मल निकाल सकते हैं। मैं नॉर्मल चलिए यहाँ से निकाल देता हूँ। तो कैपिटल एन का जो वैल्यू आएगा वो आएगा capital M G minus T, और टी कितना है, capital M plus small M by two into G. इसको सॉल्व करेंगे तो एन का जो वैल्यू आएगा वो आएगा capital M minus small M, ठीक है, लिख लो इसको। तो देखिए काफी अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है, इसको सब लोग लिख लो। एक क्वेश्चन मैं आपसे और पूछता हूं, देखिएगा, इसको हटा देते हैं, ठीक है।
सुनिएगा, अगला क्वेश्चन है, ये मैं आप ही के लिए देता हूं, ये आपको घर से कोशिश करना है, मैं इसके आंसर्स लिख दूंगा। क्वेश्चन ये है कि एक आदमी है और आदमी ऐसे प्लेटफॉर्म पे खड़ा है, एक ऐसे आप प्लेटफॉर्म समझ सकते हैं, इसका मास है स्मॉल एम, आदमी का मास है कैपिटल एम, और यहाँ पे ये जो रस्सी है वो रस्सी इस तरह से जाती है और ये पुली है और यहाँ ये रस्सी है, फिर ये यहाँ पुली है और ये रस्सी, ठीक। सिमिलरली इस डायरेक्शन में ये रस्सी है, ठीक, और ये मास स्मॉल एम, ये कैपिटल एम है। अब क्वेश्चन ये है, तो जो हमारा पहला क्वेश्चन था ना, देखा जाए तो मोर और लेस वही बात है, बस थोड़ा सा मॉडिफिकेशन किया गया है। और क्वेश्चन ये है कि the system in equilibrium, find out the force applied by each hand of the man. और जो आदमी के दोनों हैंड हैं वो इक्वल इक्वल फोर्स लगा रहे हैं। अब देखो मुझे हाथ बनाना आता नहीं, नहीं ऐसे हाथ बना देते आदमी का, ऐसे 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 ऐसे। तो find out the force applied by each hand, और ये सवाल में दिया गया है कि ईच हैंड का जो फोर्स है that is equal. तो ये आपको घर पे ट्राई करना है। देखो घर पे आप क्या करना बेटा, आप आदमी का एफबीडी अलग बनाना, कैपिटल एम का सॉरी स्मॉल एम का एफबीडी अलग बनाना, मतलब ये प्लैंक इसको हम बोलते हैं, ब्लॉक बोल सकते हैं, प्लैंक बोल सकते हैं, इसको प्लेटफॉर्म हम बोल सकते हैं। तो इनका एफबीडी अलग बनाना है, ठीक है, इनका एफबीडी अलग बनाना है। अब आप क्या करना, आप एक सिस्टम का एफबीडी भी आप बनाना, और जब सिस्टम का एफबीडी बनाओगे तो इस नॉर्मल को मत दिखाना, क्योंकि ये नॉर्मल इस सिस्टम का इंटरनल फोर्स है, और जो एफ बाई ईच हैंड इसका जो आंसर आएगा वो मैं यहाँ लिख देता हूँ, वो आएगा capital M plus small M by four into G. ये आप लोग ट्राई करिएगा, होपफुली आप कर पाएंगे, ऐसा दिक्कत नहीं है, ठीक है। और चलिए इक्विलिब्रियम वाले एक दो क्वेश्चन मैं आपको और बता देता हूं, ठीक है बच्चों। तो देखिए एक क्वेश्चन इक्विलिब्रियम वाला ये है, कि थोड़ा बड़ा करते हैं इसको, ओके। अच्छा, ब्लॉक को ब्लैक कलर से बनाते हैं। तो ये बेटा एक ब्लॉक है, ये वर्टिकल वॉल है और ये हॉरिजॉन्टल सरफेस है और ये वर्टिकल वॉल है, ठीक। इसके बाद इधर एक हमारे पास सरफेस है, इसको थोड़ा और नज़दीक ले लो जिससे डायग्राम थोड़ा अच्छा बन जाए, ठीक है। Okay, perfectly fine. This is 100 KG and this is 200 KG. और जो एंगल है इनके बीच का, जो ये एंगल है, ये एंगल है 60 डिग्री। और मेरा क्वेश्चन है कि ये दोनों ब्लॉक हैं, इस ब्लॉक का नाम दे दीजिए ए और इस ब्लॉक का नाम दे दीजिए बी। मेरा पहला क्वेश्चन है normal reaction between the block A and B. My first question, find normal force between A and B. मतलब ए और बी के बीच में लगने वाला नॉर्मल रिएक्शन कितना है वो आपको बताना है। दूसरा क्वेश्चन है, अ, normal force on block A by vertical wall. तो normal force on block A by vertical wall. And similar story, normal reaction on block B by vertical wall. Third question आप खुद लिखेंगे, normal reaction on block B by vertical wall, और एक लिखेंगे normal reaction block A by horizontal surface. Normal reaction on block A by horizontal surface. ये तीनों पार्ट आप खुद से कैलकुलेट करिए, मैं नहीं करूंगा, ठीक है बच्चों। और सुनिए, ठीक है, अब मैं आपको जो हम एक्सेलरेशन की दुनिया में आपको लेकर गए थे वो मैं आपको उस साइड में लेके जाता हूँ, ठीक है ना, जिससे थोड़ा आप गाड़ी आगे बढ़े। तो मैं चलिए तो एक क्वेश्चन कराते हैं। क्वेश्चन ये है आपको ये तो बताया जा चुका है कि एफ नेट की जो वैल्यू होती है एम ए के बराबर होती है। चलिए मैं एक बार ऑफ रिमाइंड कर देता हूं आपको। आपको याद है कि एफ नेट वेक्टर जो होता है वो एम ए वेक्टर के बराबर होता है। तो अगर हम इस वेक्टर का सिर्फ एक्स कंपोनेंट की बात करें तो F net in X direction किसके बराबर होगा, mass into acceleration in X direction. और हम इस एफ नेट के अगर वाई कंपोनेंट की बात करें तो ये बराबर होगा एम इंटू ए वाई। ये नेट फोर्स है। उस ऑब्जेक्ट पे लगने वाले सभी फोर्सेज का पहले टोटल करना है। उस ऑब्जेक्ट पे लगने वाले सभी फोर्सेज का पहले हमको टोटल करना है, वो होगा मेरा नेट फोर्स। और इस बार नेट फोर्स जीरो नहीं है, नेट फोर्स हमेशा जीरो नहीं होता है, नेट फोर्स जीरो नहीं है, that is non zero. तो बोलेंगे सर कितना है, तो उसी का तो जवाब न्यूटन दे के गया कि जो वो नेट फोर्स है वो इस बार जीरो नहीं है, वो नॉन जीरो है और उसकी वैल्यू बराबर आएगी mass into acceleration. Net force की वैल्यू किसके बराबर होगी बेटा, mass into acceleration. And similarly in the Z direction. अब देखिए जब सवाल करते हैं ना तो चीजें ज्यादा अच्छे से क्लियर होती हैं। अब मैं आपको क्वेश्चन समझाता हूं, आप देखना ध्यान से। तो क्वेश्चन ये है कि एक ब्लॉक है, एक ब्लॉक है टेन के जी का और एक ब्लॉक है फाइव के जी का, और इस पे एक इस डायरेक्शन में फोर्स लगाया गया एक्सटर्नल एजेंट ने। कोई बोला सर कैसे फोर्स लगाया, अरे आदमी ऐसे धक्का दिया उसको, ऐसे ऐसे हम जैसे मान लो सामने हमारे ब्लॉक रखें, हम ऐसे धक्का देते जा रहे हैं, चलते जा रहे हैं, तो आदमी ने धक्का दिया, तो आदमी ने फोर्स लगाया एक्सटर्नल एजेंट, और एक्सटर्नल एजेंट ने जो फोर्स लगाया वो लगाया 60 newton. 60 newton horizontal force applied on the block as shown in figure. Find out the normal reaction between the block. Find out normal reaction between blocks. Find out normal reaction between blocks. तो देखिएगा, तो कहानी यह है कि ये 10 केजी का जो ब्लॉक है, ये 10 केजी का जो ब्लॉक है और जो ये 5 केजी का जो ब्लॉक है, ये दोनों ब्लॉक एक साथ चल के जाएंगे ए एक्सेलरेशन से, और इनको आगे की तरफ ले जाने वाला जो फोर्स है वो है 60 न्यूटन। नीचे इस पे एम जी लगेगा 100 और इस पे एम जी लगेगा 50। यहाँ से नॉर्मल रिएक्शन लगेगा मान लेते हैं एन वन, और यहाँ से नॉर्मल रिएक्शन लगेगा एन टू। ये एन वन एन टू धरती ने लगाए हैं, ये N1 N2 कौन अप्लाई किया? ये N1 N2 अर्थ ने अप्लाई किए, दोनों इंडिविजुअल ब्लॉक पे, एक पे N1 एक पे N2 और अपवर्ड अप्लाई किए अर्थ ने। मैंने ये नहीं पूछा कि अर्थ ने कितना लगाया, मैंने ये नहीं पूछा। मैंने ये पूछा है कि दोनों ब्लॉक के बीच में जो नॉर्मल रिएक्शन लग रहा है, normal reaction between the blocks, वो कितना है। ठीक, तो पहले ऐसा करते हैं, इस एक्सेलरेशन की वैल्यू लिखते हैं। ये दोनों एक साथ चल के जा रहे हैं। मुझे, मैंने माना ये एक्स डायरेक्शन है, मैंने माना, मैंने माना, ऐसे मैं हमेशा नहीं बोला करूंगा, लेकिन अभी चलो स्टार्टिंग है, सीख रहे हैं तो बोल देता हूं। ये एक्स है और मेरे दोनों ब्लॉक एक्स डायरेक्शन में चल के जा रहे हैं, मेरे ब्लॉक वाई डायरेक्शन में नहीं जा रहे, वाई वर्टिकल डायरेक्शन। क्या वर्टिकल जा रहे हैं? नहीं, they are moving in horizontal right direction and let horizontal right direction is my X direction. तो मुझे बताइए जो नेट फोर्स की वैल्यू है इन हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन, क्या हॉरिजॉन्टल के नेट फोर्स में एमजी का कोई रोल आएगा? नहीं आएगा। एमजी है वर्टिकल, एमजी है वाई डायरेक्शन में, ऊपर वाई मान लो, तो वाई का रोल एक्स डायरेक्शन में नहीं आएगा। मुझे एक्स डायरेक्शन में इक्वेशन लिखनी है, तो मुझे नेट फोर्स जो लिखना है वो एक्स डायरेक्शन में लिखना है। तो नेट फोर्स तो एक्स डायरेक्शन में तो केवल एक ही फोर्स लगता है, अरे वाई डायरेक्शन में फिर भी नॉर्मल भी है, एमजी भी है, पर मुझे वाई का नेट फोर्स नहीं लिखना, मुझे नेट फोर्स लिखना है only in X direction and that is 60 newton. And net force in horizontal direction या in X direction that equal to mass. तो ये दोनों ब्लॉक एक साथ चल के जा रहे हैं, तो ऐसी फीलिंग नहीं आ रही कि ये दोनों मिला के एक ही ब्लॉक है। हाँ आ तो रही है, क्यों आ रही है? अरे दोनों एक साथ ही तो चल के जा रहे हैं। तो टोटल मास कितना है इनका? 15 और एक्सेलरेशन कितना ए। तो यहाँ से अगर ए का वैल्यू सॉल्व किया जाए तो वो आएगा 4 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। ए का वैल्यू कितना आएगा बेटा? वो आएगा 4 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। ठीक है, लिखो। लेकिन हमसे ये थोड़ी पूछा था, हमसे तो पूछा था ना कि नॉर्मल रिएक्शन बिटवीन देम कितना होगा, तो दे दें उसका जवाब। सुनो ध्यान से, नॉर्मल रिएक्शन बिटवीन देम की अगर हम बात करें तो आप ऐसा करिए, अकेले ब्लॉक 5 केजी का एफवीडी बनाइए। तो अकेले 5 केजी के बारे में अगर हम चिंता करें ओनली, आपको एफवीडी किसका बनाना ये आपकी मर्जी होती है। आपकी मर्जी है पूरे का बनाओ, आपकी मर्जी है 5 किलो का बनाओ, आपकी मर्जी है 10 किलो का बनाओ, आपकी कंप्लीट फ्रीडम है। आपको किसका एफवीडी बनाना है, आपको किसे एनालाइज करना है, ये आपकी कंप्लीट फ्रीडम है। मेन एम है हमें जो पूछा गया है वो आंसर मिलना चाहिए बस। तो मैं अकेले 5 केजी का एफवीडी बना रहा हूँ, तो 5 केजी पे आगे कौन लग रहा होगा? नॉर्मल रिएक्शन एन। यहाँ से नॉर्मल रिएक्शन को हमने एन टू बोला है, जिसकी मुझे कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन कंप्लीटनेस के लिए मैं बना दे रहा हूँ। लेकिन आगे आने वाले टाइम में ये वर्टिकल फोर्स मैं नहीं बनाया करूँगा, क्योंकि जिसे मुझे ज़रूरत ही नहीं है उधर मैं इंक क्यों खर्च करूँ, टाइम क्यों खर्च करूँ। लेकिन अभी आप सीख रहे हैं इसलिए मैं सारे फोर्सेस ड्रॉ कर रहा हूँ। और इसका एक्सेलरेशन आगे के डायरेक्शन में ही, जिसकी वैल्यू कितनी है, 4। अब नेट फोर्स लिखा जाए, net force in horizontal direction that is N, वो बराबर होगा मास इंटू एक्सेलरेशन, तो आंसर आया this is 20 Newton.
तो normal reaction between the block, इसका जो वैल्यू है वो किसके बराबर होगा बेटा? 20 न्यूटन के बराबर होगा। ठीक, लिख लो इसको। अब अगला क्वेश्चन मैं आपसे पूछता हूं, ठीक है, ध्यान से सुनना, इसको हटा देते हैं। ठीक, अगला क्वेश्चन आप पहले ट्राई करिएगा, सॉल्यूशन बाद में देखिएगा, पहले ट्राई करिएगा। अगला क्वेश्चन ये है, चलो अगला क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क है, मैं इसको बताऊंगा ही नहीं। अगला क्वेश्चन फिर से यही है, this is 10 KG, this is 5 KG, और इस बार जो फोर्स लग रहा है ना इसके ऊपर वो हॉरिजॉन्टल नहीं लग रहा, वो एक एंगल पे लग रहा है। तो इस पे हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन से इस डायरेक्शन में एक फोर्स लगाया एक्सटर्नल एजेंट ने एफ, और इस एफ का जो वैल्यू है वो है 50 न्यूटन, और जो ये एंगल है वो है 37 डिग्री। फोर्स कितना है आपका? 50 न्यूटन, एंगल कितना है? 37 डिग्री। और इसका जो मेरे से पूछा गया है वो है find normal reaction, find normal force between blocks. ये सॉल्व करिए आप लोग, सभी लोग सॉल्व करिए। ठीक, अब मैं आपको एक सवाल आपको मैं समझा देता हूं, ये आप खुद से सॉल्व करिएगा। अच्छा, इसका आंसर आपको चाहिए तो इसका आंसर आ जाएगा, इसका आंसर आ जाएगा नॉर्मल का वैल्यू ये आ जाएगा आपका 40 अपॉन 15 इंटू फाइव, तो ये आ जाएगा 40 बाई थ्री न्यूटन। ठीक है भाई, अब सुनिए तो ये कैसे आएगा ये आप लोग सॉल्व करेंगे। जैसे मैंने पिछला वाला सॉल्व किया, इसमें क्या करना है, सिर्फ आपको कंपोनेंट करना है। और ये हॉरिजॉन्टल में चल के जाएंगे तो हॉरिजॉन्टल एक्सेलरेशन लिखने के लिए हमें कौन से फोर्स की जरूरत पड़ेगी, हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन के फोर्स की जरूरत पड़ेगी। Next question, this is 20 KG, this is 10 KG and this is 5 KG. Hopefully ये भी आप कर लेंगे, लेकिन फिर भी मैं इस डायरेक्शन में फोर्स कंसीडर करता हूं और ये फोर्स है मेरा 70 न्यूटन। हॉरिजॉन्टल फोर्स लगाया मैंने, कितना लगाया? 70 न्यूटन। और मेरा क्वेश्चन आपसे यही है कि आप बताइए इनके ब्लॉक्स, इन दोनों के बीच में क्या नॉर्मल रिएक्शन लगेगा और इन दोनों के बीच में क्या नॉर्मल रिएक्शन लगेगा, ये आपसे मेरा क्वेश्चन है, आप इसे सॉल्व करें, कोशिश करें एक बार, होपफुली काफी बच्चे कर लेंगे। आप ट्राई करो आप लोग।
तो देखो बेटा, मैं बता देता हूँ। तो देखो बेटा, सबसे पहले हम क्या करेंगे, हमें क्या लगेगा, ये तीनों ब्लॉक एक साथ चल के जा रहे हैं। तो एक नज़र के लिए मैं ये मान सकता हूँ कि ये तीनों एक ही ब्लॉक हैं, क्योंकि तीनों एक साथ चल के जा रहे हैं। और इन तीनों के एक्सेलरेशन की वैल्यू अगर ए मान ली जाए तो ट्वेंटी, थर्टी फाइव या टू मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। अब क्या करिए, पाँच के जी का एफईडी बनाइए। जब पाँच के जी का एफईडी बनाएंगे तो मैं यहाँ पर एफईडी बना रहा हूँ, this is five के जी। तो फाइव के जी पे अब देखो मैं, मैंने बोला था मैं वर्टिकल वाले फोर्स नहीं दिखाऊंगा, तो मैं इस पे जो एम जी लग रहा है नीचे और जो वर्टिकल अर्थ नॉर्मल लगा रही है मैं उसको नहीं बना रहा हूँ क्योंकि मुझे उसकी ज़रूरत नहीं है। आप चाहें तो बना लें पर उसकी ज़रूरत नहीं है, फालतू डायग्राम गंदा होगा, टाइम खर्च होगा, हमें टाइम ही बचाना होता है पेपर में। तो मैं इस वाले नॉर्मल को बना लेता हूँ जो मुझे कैलकुलेट करना है, इसको मैंने मान लिया एन वन। ये एन वन किसने लगाया, ये दस के जी ने लगाया, क्योंकि पाँच किलो और दस किलो के बीच में कॉन्टैक्ट है। तो दस किलो लगाएगा पाँच के जी पे और पाँच किलो लगाएगा दस के जी पे, और ये एन वन मुझे निकालना है। ये पाँच के जी आगे चल के जा रहा है कितने एक्सेलरेशन से, टू मीटर पर सेकंड स्क्वायर से। तो कभी कोई आपसे ये पूछे ना, इस पाँच के जी को आगे ले जाने के लिए कौन जिम्मेदार है, तो देखिए इनडायरेक्टली तो सेवेंटी न्यूटन ही जिम्मेदार है, लेकिन डायरेक्टली कौन जिम्मेदार है, that normal reaction applied by ten K G. जो टेन के जी ने जो नॉर्मल रिएक्शन लगाया फाइव के जी पे, वही डायरेक्टली जिम्मेदार आदमी है इस फाइव के जी को एक्सेलरेट कराने के लिए। तो नेट फोर्स की जो वैल्यू होती है वो होती है एम इंटू ए। तो एन वन का जो वैल्यू लिखा जाएगा, एन वन वो आएगा मास इंटू एक्सेलरेशन, ये आ जाएगा टेन न्यूटन। चलो एक काम हो गया। दूसरा, दूसरा है कोई कोई बच्चा कहता है कि सर आप इन दोनों के बीच में नॉर्मल निकालना, ये भी पूछा आपने। तो देखो बेटा, इनके बीच में नॉर्मल निकालने के तीन तरीके हो सकते हैं। कौन कौन से वो तीन तरीके हो सकते हैं, मैं तीनों तरीके आपके साथ डिस्कस करूंगा। सबसे पहला तरीका, first, first method, first method ये है कि मैं ओनली ट्वेंटी के जी का एफईडी बनाऊं। किसका एफईडी बनाऊं बच्चों? ओनली ट्वेंटी के जी का। तो this is my twenty K G, इस पे इधर से कितना लग रहा है बच्चों, सेवेंटी न्यूटन। और इन दोनों के बीच में जो नॉर्मल रिएक्शन लग रहा होगा ट्वेंटी के जी और दस के जी के बीच में, उसको मैं मान लेता हूं एन टू, तो यहां से लग रहा होगा एन टू। और ये आगे चल के जा रहा है कितने एक्सेलरेशन से, टू मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। तो नेट फोर्स इक्वल टू होता है मास इंटू एक्सेलरेशन, तो यह आएगा बच्चों N two minus seventy, that equal to mass into acceleration. तो एन टू का जो बच्चों वैल्यू आया वो आया एक सौ दस न्यूटन। हाँ, एक्सेलरेशन टू ही आया था ना इसका, नहीं नहीं नहीं, एक क्वेश्चन गलत लिख दिया, सॉरी। देखिए इसका एक्सेलरेशन कौन सी डायरेक्शन में है, राइट साइड में, तो हम जो नेट फोर्स लिखेंगे वो राइट साइड में लिखेंगे, और राइट साइड में नेट फोर्स आएगा वो आएगा 70 minus N two, that is the net force in the right direction, and that equal to mass into acceleration 20 into 2। इसको सॉल्व करेंगे, इसको इधर ले जाइए, उसको इधर ले जाइए, तो यहाँ से एन टू का जो वैल्यू आया वो आया 30 newton. This was the method number 1। Method number 2, मैं अकेले 10 केजी का एफईडी बनाऊं, ओनली 10 केजी। तो अगर मैं ओनली 10 केजी का एफईडी बनाऊं तो बच्चों बड़े ध्यान से देखना, this is my only 10 KG. यहां से लग रहा होगा that normal reaction N one, और यहां से नॉर्मल रिएक्शन लग रहा है एन टू, और एन टू कितना है ये हमसे पूछा गया है, और इसका एक्सेलरेशन है आगे की डायरेक्शन में 2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। तो इसके ऊपर हम नेट फोर्स लिखेंगे, क्या आएगा आगे की डायरेक्शन में, वो आएगा N two minus N one that equal to two into ten. N one की वैल्यू बच्चों कितनी निकाली थी हमने, 10। तो एन वन की वैल्यू 10 हमने निकाला था, तो ये आया N two minus ten that equal to twenty. तो यहाँ से बच्चों एन टू का जो वैल्यू आया वो कितना आया, 30 न्यूटन। ये दो मेथड हो गए। थर्ड मेथड, ये तीनों में से कोई भी एक मेथड आपके दिमाग में आपको क्लिक जरूर किया होगा। अब आप क्या करिए, 10 केजी और 5 केजी दोनों को एक सिस्टम मान लीजिए। तो 10 केजी और 5 केजी जब मैंने दोनों को एक सिस्टम मान लिया तो यहाँ पे लगने वाला नॉर्मल इस सिस्टम का इंटरनल फोर्स हो जाएगा, यहाँ लगने वाला नॉर्मल इस सिस्टम का इंटरनल फोर्स हो जाएगा। तो जब आप इस सिस्टम का फ्री बॉडी डायग्राम बनाएंगे तो आप सिस्टम पे हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में इक्वेशन लिखना चाहते हैं तो आपको चिंता होनी चाहिए सिर्फ हॉरिजॉन्टल में लगने वाले फोर्सेज की। एम जी और नॉर्मल जो अर्थ लगा रही है वो वर्टिकल डायरेक्शन में लगा रही है और उनकी मुझे कोई चिंता नहीं है, इसलिए इधर जो लग रहा है that is N to. ये एन टू किसने लगाया, ये 20 केजी ने लगाया। ये किस पे लगाया, ये 10 केजी है और ये 5 केजी है। तो एन टू जो लिखा जाएगा वो आएगा मास इंटू एक्सेलरेशन, इसका मास है 15 और एक्सेलरेशन है 2, तो एन टू का जो वैल्यू आया वो आया 30 न्यूटन। हर मेथड से आंसर सेम आया। तो देखिए मेथड कोई भी हो आंसर हमेशा जो आएगा आपका वो सेम आएगा, कोई भी मेथड आप यूज करें। ठीक, लिख लो। अब आगे चलते हैं। फिर से मैं एक क्वेश्चन आपको दूंगा, इस बार एक नहीं, इस बार मैं आपको दो क्वेश्चन दूंगा और दोनों क्वेश्चन आपको घर से करने पड़ेंगे। देखिए जितने भी क्वेश्चन मैं क्लास, क्लास में देता हूँ उनको ट्राई जरूर करें। अभी आप सीख रहे हैं, आपकी मेहनत करने की बहुत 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 ज़्यादा ज़रूरत है, बहुत ज़्यादा ज़रूरत है आपको प्रैक्टिस करने की, क्योंकि ये जो NLM वाली चीज़ें हैं हमारे हर चैप्टर में काम आएंगी और अगर हम यहाँ पे कमजोरी छोड़ दिए तो हम हर चैप्टर में दुख पाएंगे। तो ये बहुत ज़रूरी हो जाता है कि आप बहुत बहुत सारे सवाल प्रैक्टिस करें, क्योंकि NLM अगर नहीं सीखे बेटा तो बहुत मुश्किल हो जाएगा मेरे लिए फिजिक्स सिखाना।
तो इसलिए आप जितना जितना जी जान लगा सको पूरे फिजिक्स में, मैं बोलूँगा सिर्फ एनएलएम में जी जान लगा दो, बाकी मत लगाना भले ही, लेकिन एनएलएम में पूरा जी जान लगा दो, कोई टेंशन नहीं आएगा फिर आगे के चैप्टर्स में, ठीक है ना। तो इसलिए इसके खूब सवाल सॉल्व करने हैं आपको, मतलब इसका एच सी वर्मा पूरा करना है, इसका डीसी पांडे, डीसी पांडे पहले नहीं करेंगे क्योंकि डीसी पांडे में एनएलएम और फ्रिक्शन दोनों के मिक्स क्वेश्चन है, तो पहले एच सी वर्मा पूरा करना है, अपनी सीट पूरी करनी है, इसके बाद मैं जो सवाल दूँगा वो पूरे करने हैं। इतना आप कर लोगे तो फिर आपका सब्जेक्ट एकदम अच्छा हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक। अब मैं आपको क्वेश्चन देता हूं, इसी क्वेश्चन में थोड़े मॉडिफिकेशन करूँगा मैं। तो देखिए, इसको हटाइए और इसको भी हटाइए, ठीक है। अब सुनना बेटा, कहानी ऐसे है कि यहां से लग रहा है हंड्रेड न्यूटन, ठीक, और यहां से लग रहा है इस डायरेक्शन में थर्टी सेवन डिग्री के एंगल पे, और ये भी है hundred newton. And same question आपको कैलकुलेट करना है। कौन सा same question? Find out the normal reaction between them. पहला question, normal reaction between these and normal reaction between these. Second question, second question में फिर से यही चीज है, सेम क्वेश्चन ले लो, ट्वेंटी के जी मतलब डाटा सेम ले लेते हैं, टेन के जी, फाइव के जी, इधर लग रहा है आपका लेट्स से फिफ्टी न्यूटन और इधर लग रहा है आपका हंड्रेड न्यूटन, और सेम क्वेश्चन है, find out the normal reaction between them. सवाल सॉल्व करना बहुत जरूरी है, बहुत जरूरी है, ठीक। अगला question, third question, third question है कि मान लीजिए आपके पास सिर्फ दो ब्लॉक हैं। कितने ब्लॉक हैं बच्चों? दो ब्लॉक हैं। तो अगर आपके पास सिर्फ दो ब्लॉक हैं और इसका मास है मान लेते हैं कैपिटल एम और इसका मास है स्मॉल एम, और यहाँ से फोर्स लग रहा है मान लो आपका लेट से, अ, कैपिटल एफ, और इधर से फोर्स लग रहा है मान लो let say this is twice of capital F. और क्वेश्चन है वही सेम क्वेश्चन है कि find out the normal reaction between them. ये तीनों क्वेश्चन आपको सॉल्व करने हैं, ठीक है। और आप सॉल्व करें ठीक है, और सॉल्व करके मुझे भेज दें इनके जो आंसर्स होंगे, या फिर ऐसा करिए मत भेजिएगा, इनके जो आंसर्स होंगे मैं वो आपको बता दूंगा। ठीक है, तो इनको लेकिन, लेकिन आपको ट्राई जरूर करना है, बहुत इंपॉर्टेंट है इनको ट्राई करना, नहीं किए तो बहुत दिक्कत हो जाएगी आगे। ठीक है ना, एक क्वेश्चन आपको अच्छा सा मैं करा देता हूं इसी टाइप का, लेकिन ये थोड़े आसान है। एक अच्छा सवाल है जो मैं आपको कराना चाहता हूं, देखना। क्वेश्चन ये है कि मान लीजिए दो ब्लॉक हैं बेटा, दो डिफरेंट ब्लॉक हैं और उन दोनों की सरफेस एक दूसरे के कांटेक्ट में है, दोनों की सरफेस एक दूसरे से सटी हुई है इस तरह से, उन दोनों की सरफेस एक दूसरे से सटी हुई है। They are to block, इसका मास एम है, इसका मास भी एम है, लेकिन इधर से जो फोर्स लग रहा है वो लग रहा है टू एफ और इधर से जो फोर्स लग रहा है वो लग रहा है एफ, और इनके बीच का जो ये एंगल है that angle is theta. आपको ये बताना है कि इन दोनों ब्लॉक्स के बीच में जो नॉर्मल रिएक्शन लग रहा होगा वो कितना लग रहा होगा, ये आपको पूछा गया है। तो कैलकुलेट करो, find out the normal reaction between them. ठीक, अब देखिए मैं सॉल्व करके दिखाता हूं। और ये हॉरिजॉन्टल सरफेस है, मतलब फ्रिक्शन आपको मानना ही नहीं है, हॉरिजॉन्टल स्मूथ सरफेस है। तो आपको ये बात तो समझ में आ रही है कि ये बहुत ताकतवर है उससे, तो, तो ऐसा तो नहीं हो सकता कि ये निकल के भग जाए, ये निकल के भगेगा नहीं, ये इसको भगने ही नहीं देगा। ठीक है, और धरती के अंदर तो ये, आ, जा ही नहीं सकते क्योंकि धरती मजबूत है, टूटेगी नहीं, मजबूत है अपनी धरती। तो क्या होगा, ये सिर्फ हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में मूव करेंगे, तो they are moving in horizontal direction. Calculate वही नॉर्मल करना है। तो क्या होगा इनका एक्सेलरेशन बच्चों, एक्सेलरेशन ए मान लिया जाए तो ए का जो वैल्यू आएगा वो आएगा two F minus F is the net force upon total mass, this is F upon two M. लेकिन हमसे ये एक्सेलरेशन नहीं पूछा था उन्होंने, एक्सेलरेशन तो हमने कैलकुलेट किया क्योंकि इसकी हमें जरूरत पड़ेगी, कर लेना भी चाहिए, क्या एक लाइन ही तो लिखनी होती है यार, जरूरत पड़ गई तो फिर निकालना पड़ेगा, इसलिए लिख ही लो। अब जो हमें कैलकुलेट करना है इन दोनों के बीच का नॉर्मल, तो चाहे तो आप इसका फ्री बॉडी डायग्राम बना लो और चाहे आप इसका फ्री बॉडी डायग्राम बना लो, ये आपकी कंप्लीट मर्जी है। तो ऐसा करते हैं मैं इसका फ्री बॉडी डायग्राम बनाता हूँ। तो जब मैं इस वाले ब्लॉक का फ्री बॉडी डायग्राम बनाऊंगा तो कैसे बनेगा वो देखिएगा बच्चों।
ऐसे। और यहाँ जो नॉर्मल रिएक्शन लगेगा वो इस डायरेक्शन लगेगा, इस तरह से। This is normal reaction N. ठीक, अब मुझे तो इक्वेशन हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल डायरेक्शन में लिखनी है, तो मुझे इस एन के हॉरिजॉन्टल और मुझे वर्टिकल कंपोनेंट करने पड़ेंगे। कोई बोलेगा सर आपने एम जी एम जी नहीं बनाया, तो एम जी मैंने इसलिए नहीं बनाया है क्योंकि एम जी मेरा वर्टिकल डायरेक्शन का फोर्स है और मुझे इक्वेशन हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में लिखनी है, तो मुझे वर्टिकल फोर्स से कोई मतलब नहीं है। और यहाँ से लग रहा है ये एफ। तो मैं अगर इस नॉर्मल रिएक्शन की बात करूं, देखो बेटा ये एंगल थीटा है और दो लाइन के बीच में एंगल थीटा होता है, तो उनके परपेंडिकुलर के बीच में भी एंगल थीटा होता है, तो ये एंगल हो जाएगा आपका थीटा। तो एन का जो ये वाला कंपोनेंट आएगा इस डायरेक्शन में वो आ जाएगा एन साइन थीटा, और एन का जो इस डायरेक्शन में कंपोनेंट आ जाएगा वो आ जाएगा एन कॉस थीटा। इस एन के दो कंपोनेंट, और इसका जो एक्सेलरेशन है वो इस डायरेक्शन में वो कितना है ए। तो अगर मैं इस पर न्यूटन सेकंड लॉ लगाऊंगा तो net force in the horizontal direction that is mass into acceleration वो कितना आएगा बच्चों, वो आएगा N sine theta minus capital F that equal to M into A. A का वैल्यू किसके बराबर है, एफ अपॉन टू एम के बराबर है। यहाँ पे ए का value F upon two M put कर दीजिए बच्चों, तो ये आएगा N sine theta minus F that equal to F by two. तो एन का जो वैल्यू आया बच्चों वो आया three F upon two sine theta. This is the normal reaction between these blocks. ठीक, अब जैसे मान लो वो पूछ ले, जैसे पूछा तो नहीं है पर मान लो पूछ ले कि बताओ धरती इस पे कितना नॉर्मल लगा रही है। इस ब्लॉक का नाम लिख देता हूं, चलो मैं बी, इसका नाम लिख देता हूं मैं ब्लॉक बी। अब मान लो मैं आपसे पूछूं कि normal on block B, normal on block B applied by earth, ये भी एक अच्छा क्वेश्चन बनेगा अपने आप में। Normal on block B applied by earth अगर मैं आपसे पूछ लूं तो इसका जवाब क्या होगा, तो इसका जवाब सुनना मेरी बात। तो ब्लॉक बी का फ्री बॉडी डायग्राम ये हुआ। अब इसमें एम जी भी बना लो नीचे, और धरती माता नॉर्मल लगा दी ऊपर, उसको बोल दो एन वन। अब ये ब्लॉक ना तो नीचे धरती में समा रहा है ना ऊपर उड़ के जा रहा है, तो वर्टिकल में चल के जा नहीं रहा, वर्टिकल इसका कोई मोशन ही नहीं हो रहा। इसका मतलब वर्टिकल में एक इसमें है, इक्विलिब्रियम में है, तो वर्टिकल में नेट फोर्स क्या होना चाहिए, जीरो। और नेट फोर्स जीरो मतलब जितना ऊपर उतना नीचे, ऊपर कौन है, ओनली एन वन, नीचे कौन है, that M G और that normal component. इसका मतलब ये हुआ कि जो एन वन जो अर्थ ने नॉर्मल लगाया, जो वर्टिकल डायरेक्शन में लगाया एन वन, उसकी वैल्यू क्या होगी बच्चों, वो आएगा M G plus N cos theta. N का वैल्यू आपने कैलकुलेट किया, उसको यहाँ ले जाकर पुट कर दीजिए, तो ये आया N M G plus three F by two cot theta. लिख लो इसको। तो देखिए बाकी सवाल मैंने आपको करने के लिए मैंने आपको कराया क्योंकि थोड़ा ये अच्छा क्वेश्चन था, तो इसको कल लिख लो ध्यान से।
ठीक है, हटा दें इसको, ओके ठीक है बच्चों। अब देखिए, अब आगे बढ़ते हैं। ठीक, तो अब ऐसे करते हैं, अब थोड़ा रस्सी वाली दुनिया की तरफ चलते हैं। रस्सी वाली दुनिया में कुछ, अ, देखते हैं सवाल। ये मान लेते हैं अर्थ का हॉरिजॉन्टल सरफेस है और ये एक ब्लॉक है जिसका मास है एम, ये एक रस्सी से बंधा हुआ है, और फिर ये एक दूसरा ब्लॉक है जिसका मास है टू एम, फिर एक रस्सी से बंधा हुआ है, और फिर एक अगला ब्लॉक है जिसका मास है थ्री एम, और वो एक रस्सी से बंधा हुआ है और यहाँ पे फोर्स लग रहा है एफ। इसमें दो रोप हैं, एक रोप यहाँ पर है और एक रोप यहाँ पर है। और मेरा क्वेश्चन है कि find out the tension in the each rope. तो क्वेश्चन है कि find out tension in each rope. Solve करो बेटा, सभी लोग सॉल्व करो। ठीक, तो देखो, तो देखो होगा क्या, आप ये जानते हैं कि ये तीनों एक साथ जाएँगे, ऐसा तो हो नहीं सकता कि पीछे वाला रह गया आगे वाले दो चले गए। देखिए हमारी न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन में जो रस्सी होती है वो कभी टूटती नहीं है, बहुत मजबूत रस्सी होती है। आप कभी ये नहीं मानेंगे कि रस्सी टूट गई तो ये सवाल कभी नहीं माना जाएगा, क्योंकि हमारी रस्सी बहुत मजबूत है। तो अगर हम इनके एक्सेलरेशन ए की बात करें बच्चों, तो ए का जो वैल्यू आएगा वो आएगा एफ अपॉन सिक्स एम। तो अगर इस वाली रस्सी के टेंशन को हम टी वन बोलें और इस वाली रस्सी के टेंशन को हम टी टू बोलें, तो मान लो मुझे टी वन का वैल्यू लिखना है, तो ऐसा करिए इस अकेले ब्लॉक का फ्री बॉडी डायग्राम बनाइए। तो पीछे वाले अगर हम अकेले ब्लॉक का फ्री बॉडी डायग्राम बनाएँगे तो इस पर आगे फोर्स लगेगा टी वन, और एम जी नॉर्मल मैं नहीं बनाऊँगा क्योंकि मुझे वर्टिकल इक्वेशन नहीं लिखना। तो टी वन किसके बराबर आएगा बच्चों, ये आएगा मास इंटू एक्सेलरेशन, और एक्सेलरेशन का वैल्यू है F upon six M, F upon six M. तो ये आ गया बच्चों कितना, एफ बाई सिक्स। अब दूसरा है टी टू का वैल्यू क्या होगा, तो अगेन टी टू को अभी आप तीन तरह से लिख सकते हैं, जैसे मैंने एक आपको नॉर्मल के लिए तीन तरह से बताए थे वैसे आप लिख सकते हैं, लेकिन जो सबसे छोटा पड़ेगा मैं वो इस्तेमाल करूँगा। तो मैं क्या करूँगा, मैं इन दोनों को एक सिस्टम मान लूँगा। तो जब मैं इन दोनों को सिस्टम मान लूँगा तो इस रस्सी का जो टेंशन है वो इस सिस्टम का क्या हो जाएगा, इंटरनल फोर्स हो जाएगा। तो ये टी टू हो जाएगा ओनली the external force. तो इसका डायग्राम बनाएँगे इस तरह से, ये वाली रस्सी इंटरनल फोर्स के काम करेगी और यहाँ से जो फोर्स लगेगा that is T to, इसका मास है एम और इसका मास है टू एम और एक्सेलरेशन इस डायरेक्शन में E। Net force in the horizontal direction that is T two और ये बराबर होगा मास इंटू एक्सेलरेशन। ये देखो एफ अपॉन सिक्स एम, तो कितना आया बच्चों एफ बाई टू। लिख लीजिए, ठीक, सब लोग लिखो। अब देखिए अगला क्वेश्चन, तो सुनना अगला क्वेश्चन कराते हैं आप। अगला क्वेश्चन देखिए, तो अगला क्वेश्चन ये है कि अच्छा चलिए पहले हॉरिजॉन्टल सरफेस पे एक सवाल और लिख देते हैं आपके लिए। तो चार ब्लॉक हैं और तीन रस्सी हैं, और इस ब्लॉक का मास मान लेते हैं टू के जी, इसका मान लेते हैं मान लीजिए फोर के जी, और इसका मान लेते हैं मान लीजिए फोर के जी, और इसका मान लेते हैं सिक्स के जी, ठीक। और ये जो आपके दो चार जो ब्लॉक हैं, इसको इधर जो फोर्स लगाया गया है वो मान लेते हैं हंड्रेड न्यूटन, और इधर जो फोर्स लगाया गया है आपका इस डायरेक्शन में वो लगाया लेट्स से थर्टी सिक्स न्यूटन। तो आपको ये कैलकुलेट बताना है, कैलकुलेट करके बताना है कि जो ईच रस्सी होगी उस ईच रस्सी में टेंशन क्या होगा, इस रस्सी का टेंशन, इस रस्सी का टेंशन, इस रस्सी का टेंशन। तो लिख लो, find out the tension in the each rope. Next question, next question ये है कि ये आपकी हॉरिजॉन्टल सरफेस है, देखिए प्रैक्टिस बहुत करनी पड़ेगी, हाँ। तो ये आपका हॉरिजॉन्टल सरफेस है, एक ब्लॉक, दूसरा ब्लॉक, तीसरा ब्लॉक, और इस बार इस सिस्टम को इस डायरेक्शन में एक फोर्स लगाया गया एफ, जिसका वैल्यू है हंड्रेड न्यूटन, और ये एंगल है थर्टी सेवन डिग्री, ये मास है फाइव के जी, ये मास है थ्री के जी और ये मास है टू के जी, ये फाइव के जी मास है। और सेम क्वेश्चन है कि find out the tension in the each rope, सभी अच्छे सॉल्व करें, लिख लो इसको। और क्वेश्चन आपको बताते हैं, ठीक है, इसको हटा देते हैं। अब आपको लेके चलते हैं इंक्लाइन वाली दुनिया की तरफ, तो इसको हटा देते हैं।
अच्छा चलिए, इंक्लाइन वाली दुनिया से पहले मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछ लेता हूं। क्वेश्चन ये है कि एक रस्सी है बेटा, एक रोप है और आइडियल रोप नहीं है, इसका मास है m, इसका लेंथ है l, आइडियल रोप नहीं है, और इसको यहां से एक F फोर्स लगाकर खींचा गया है, इसको पुल किया गया है। That rope is accelerating, that rope is not, uh, in equilibrium, that rope is accelerating. And now you have to calculate the tension force at a distance x from the top point. At this point you have to calculate the tension force. मतलब यहाँ पे इस रस्सी के मॉलिक्यूल जो एक दूसरे को खींच रहे होंगे वो कितने फोर्स से खींच रहे होंगे ये आपको बताना है। कैसे सॉल्व करेंगे मैं समझा देता हूं। सबसे पहले हमें इसका एक्सेलरेशन लिखना होगा ए। तो ए का जो वैल्यू आएगा बच्चों वो कितना आएगा, ए आएगा F minus M G, F ऊपर लग रहा है, एम जी नीचे लग रहा है, तो नेट फोर्स कितना हो गया अपवर्ड डायरेक्शन में, net force in upward direction F minus M G upon M. लेकिन मुझे टेंशन इस वाले पॉइंट पर निकालना है, तो आप क्या करिए, इतने वाले पोर्शन का फ्री बॉडी डायग्राम बनाइए। जब हम इतने पोर्शन का फ्री बॉडी डायग्राम बनाएंगे तो यहां से लगेगा टेंशन फोर्स टी, और इतने पोर्शन का मास कितना होगा, तो वो लेंथ अगर एल है तो ये लेंथ कितना हो जाएगा एल माइनस एक्स। अब आपको याद है हमने पिछले लेक्चर में ऐसे किया था कि एल लेंथ का मास स्मॉल एम है, तो वन का मास क्या होगा, तो एल माइनस एक्स का मास क्या होगा। ये बचपन वाले की चार रुपए के एक पेन आता है तो सौ रुपए के कितने पेन आएंगे, वही वाला कहानी है, ठीक। तो इस पे लिखा जाए टी और नीचे लगेगा इसका एम इंटू जी, और एम का जो वैल्यू है वो कितना है, वो है m upon L into L minus x into g. अब इक्वेशन लिखते हैं, इसका एक्सेलरेशन अपवर्ड की तरफ है तो इक्वेशन लिखा जाए तो वो आया T minus M into one minus x upon L into g बराबर हुआ mass into acceleration M into accelerate, M कितना है इसका मास, एम है इसका M into one minus x upon L into acceleration कितना है इसका F minus M G upon M. ठीक है बच्चों, अब देखिए क्या आया, तो टी का जो वैल्यू आया वो आया m into one minus x upon L into g plus M से एम चला गया तो ये आया F minus M G into one minus x upon L. One minus x upon L आप कॉमन ले सकते हैं, तो टी का जो वैल्यू आया वो आया one minus x upon L आप कॉमन ले सकते हैं, तो यहाँ पर बचेगा कौन आपका स्मॉल एम जी, यहाँ पर कौन बचेगा बेटा आपका स्मॉल एम जी, और यहाँ कौन बचेगा आपका plus F minus small M G. तो एम जी से एम जी कट जाएगा, सिर्फ क्या बच जाएगा यहाँ पे एफ। ठीक, तो ठीक है बेटा, होपफुली आपको चीज़ें समझ आई होंगी। तो चलिए फिर आपसे मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।